High. The wavelength of X-ray is of the order of. देखिए इस क्वेश्चन में है हमारा एक्सरे का जो वेवलेंथ होता है वो कितना होता है। इसका आंसर है option number B one angstrom. तो वन एंगस्ट्रॉम इक्वल टू कितना है, one angstrom is equal to ten to the power minus ten metre होता है। ये टेबल में देखो सबसे कम इधर क्या है ना गामा रेज का वेवलेंथ सबसे कम है, उससे थोड़ा ज़्यादा है एक्सरे का, देन उसके एक्सरे का है उससे थोड़ा ज़्यादा है अल्ट्रावायलेट का, देन विजिबल का है, देन इंफ्रारेड का, देन माइक्रोवेव्स का, देन रेडियो वेव्स का। ये थोड़ा याद रखना पड़ेगा। तो सबसे कम होता है गामा रेज का। तो हमारा यहाँ पर एक्सरे का कितना है, हम one angstrom ten to the minus ten metre होता है। तो देखो ये वेवलेंथ किसे कहते हैं, अगर किसी भी इसी वेव में ये एक क्रेस्ट है, ये एक क्रेस्ट है, दो क्रेस्ट के जो बीच में जो डिस्टेंस होता है उसे हम क्या कहते हैं ना वेवलेंथ कहते हैं। तो हमारा एक जो एक्सरे होता है उसका वेवलेंथ कितना है, मीन्स दो क्रेस्ट की डिस्टेंस कितना होता है माइनस टेन मीटर और वन एंगस्ट्रॉम होता है। और और एक बात याद रखो, जिस, जिसका जितना वेवलेंथ ज़्यादा रहेगा उसका फ्रीक्वेंसी उतना कम रहेगा, और जितना फ्रीक्वेंसी कम रहेगा उसका, उसका ज़्यादा वेवलेंथ रहेगा। ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन था। Then question number two, question number two में क्या लिखा है ना, क्वेश्चन नंबर टू में है diamond is an allotropic form of किसका होता है। देखिए एलोट्रो ये जो वर्ड होता है यहाँ पर एलोट्रोपिक, एलोट्रोपिक जो वर्ड एलोट्रोपिक इसका, इसका मतलब क्या है ना, जिस, जिसका कंपोजिशन एक, एक मेटल में होगा लेकिन उसका एग्जिस्ट दिखता है अलग अलग। जैसे हमारा कार्बन से क्या क्या बना हुआ है, कार्बन से हमारा डायमंड बना हुआ होता है, उसी टाइम कार्बन से हमारा, हमारा देखो इधर ग्राफाइट भी बना हुआ होता है। तो जिसका कंपोजिशन एक है बट एग्जिस्ट करता है, मतलब अलग अलग रूप में दिखता है, उसे हम, उसे हम एलोट्रोपिक कहते हैं। तो डायमंड का एलोट्रोपिक क्या है, कार्बन, जो हमारा कोयला, कोयला कहते हैं, कोयला भी कार्बन का ही है एलोट्रोपिक, और डायमंड भी होता है और फ्लोरेंस होता है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन के आंसर किया डायमंड का एलोट्रोपिक क्या है ना, कार्बन है। तो हमारा ग्राफाइट भी होगा, ग्राफाइट भी हमारा कार्बन का एलोट्रोपिक है, और डायमंड भी हमारा कार्बन का एलोट्रोपिक है, और फ्लोरेन भी हमारा कार्बन का एलोट्रोपिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है actinides are the element of with atomic number from कहाँ से कितने तक। देखिए एक्टिनाइड क्या है, हमारा ये पीरियोडिक टेबल है। इस पीरियोडिक टेबल में देखो हमारे पीरियोडिक टेबल है, इस पीरियोडिक टेबल में हम देखेंगे एक्टिनाइड कहाँ पर है। देखो ये हमारा नीचे दो टेबल है, ऊपर वाला जो है वो लांथानाइड कहते हैं, दो सेकंड वाला उसे एक्टिनाइड कहते हैं। ये कहाँ से शुरू हुआ है? 90 से देखो 103 तक, 103 तक। तो इसका ऑप्शन क्या है? 89 से यही हमारा होगा आंसर होगा। अगर लांथानाइड होता तो क्या होगा ना, 58 से शुरू होकर 71 तक। तो इधर देखो जो 90 89 यहीं पे, यहाँ से ये वाला, इसको हम यहाँ से इस पीरियोडिक टेबल से निकाल कर उसके लिए कुछ सेपरेट प्लेस बनाया गया है। तो इसे क्या कहते हैं हम? हम कहते हैं एक्टिनाइड। याद रखो ऊपर वाला जो होता है वो लांथानाइड, नीचे वाला एक्टिनाइड। लांथानाइड कहाँ से कहाँ तक? 57 से 71 तक, एक्टिनाइड 89 से 103 तक। ये थोड़ा याद रखो। Then next question क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4, sodium metal is kept under. जो सोडियम का जो मेटल होता है वो किसके अंदर रखा जाता है? ये बात याद रखो, सोडियम का जो मेटल होता है वो हाईली रिएक्टिव होता है। वो देखो एक फिगर देखो, ये हमारा सोडियम है, ये पानी में इधर कुछ सिर्फ सोडियम है, अगर हम इसे पानी में डाल देते हैं तो पानी में भी आग लग जाए, आग लगता है। तो इसीलिए ये हमारा जो सोडियम होता है वो हाईली रिएक्टिव होता है। तो इसीलिए, इसीलिए हम इसको किरोसिन के अंदर रखते हैं, क्योंकि अगर वो एनवायरनमेंट में आ जाएगा तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर, रिएक्शन होगा और उसके, उसके बाद भी वहाँ पर आग लग जाएगा। तो इसीलिए हम इसको किरोसिन के अंदर रखते हैं। Then next question, next question क्या है? Which the following are the ingredients of gun metal. देखिए गन मेटल का इंग्रेडिएंट मतलब किस किस मेटल को, एलिमेंट को मिलाकर हम गन मेटल बनाते हैं। तो हमको जो देखो इधर कॉपर, गन मेटल जो बनता है वो कॉपर, टिन और जिंक को मिलाकर होता है। कॉपर लगभग eighty percent, eighty eight percent होता है और then eight to ten percent होता है टिन है, then zinc मिलता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ऐसा नहीं है, लगता है यही होगा आंसर, ऑप्शन नंबर डी होगा। Thank you. Hi, the wavelength of X-ray is of the order of. देखिए इस क्वेश्चन में है हमारा एक्सरे का जो वेवलेंथ होता है वो कितना होता है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1 एंगस्ट्रॉम। तो 1 एंगस्ट्रॉम इक्वल टू कितना है? 1 angstrom is equal to ten to the power minus ten metre होता है। ये टेबल में देखो सबसे कम इधर क्या है ना, गामा रेज का वेवलेंथ सबसे कम है, उससे थोड़ा ज़्यादा है एक्सरे का, then उसके एक्सरे का है उससे थोड़ा ज़्यादा है अल्ट्रावायलेट का, then visible का है, then infrared का, then microwaves का, then radio waves का। ये थोड़ा याद रखना पड़ेगा। तो सबसे कम होता है गामा रेज का।
तो हमारा यहाँ पर एक्सरे का कितना है, हम one angstrom ten to the minus ten metre होता है। तो देखो ये वेवलेंथ किसे कहते हैं, अगर किसी भी इसी वेव में ये एक क्रेस्ट है, ये एक क्रेस्ट है, दो क्रेस्ट के जो बीच में जो डिस्टेंस होता है उसे हम क्या कहते हैं ना, वेवलेंथ कहते हैं। तो हमारा एक जो एक्सरे होता है उसका वेवलेंथ कितना है, मीन्स दो क्रेस्ट की डिस्टेंस कितना होता है, माइनस टेन मीटर और वन एंगस्ट्रॉम होता है। और, और एक बात याद रखो, जिस, जिसका जितना वेवलेंथ ज़्यादा रहेगा उसका फ्रीक्वेंसी उतना कम रहेगा, और जितना फ्रीक्वेंसी कम रहेगा उसका, उसका ज़्यादा वेवलेंथ रहेगा। ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन था। Then question number two, question number two में क्या लिखा है ना, क्वेश्चन नंबर टू में है diamond is an allotropic form of किसका होता है। देखिए एलोट्रो, ये जो वर्ड होता है यहाँ पर एलोट्रोपिक, एलोट्रोपिक जो वर्ड एलोट्रोपिक इसका, इसका मतलब क्या है ना, जिस, जिसका कंपोजिशन एक, एक मेटल में होगा लेकिन उसका एग्जिस्ट दिखता है अलग अलग। जैसे हमारा कार्बन से क्या क्या बना हुआ है, कार्बन से हमारा डायमंड बना हुआ होता है, उसी टाइम कार्बन से हमारा, हमारा देखो इधर ग्राफाइट भी बना हुआ होता है। तो जिसका कंपोजिशन एक है बट एग्जिस्ट करता है, मतलब अलग अलग रूप में दिखता है, उसे हम, उसे हम एलोट्रोपिक कहते हैं। तो डायमंड का एलोट्रोपिक क्या है, कार्बन, जो हमारा कोयला, कोयला कहते हैं, कोयला भी कार्बन का ही है एलोट्रोपिक, और डायमंड भी होता है और फ्लोरेंस होता है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन के आंसर के डायमंड का एलोट्रोपिक क्या है ना, कार्बन है। तो हमारा ग्राफाइट भी होगा, ग्राफाइट भी हमारा कार्बन का एलोट्रोपिक है, और डायमंड भी हमारा कार्बन का एलोट्रोपिक है, और फ्लोरेन भी हमारा कार्बन का एलोट्रोपिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है actinides are the element of with atomic number from कहाँ से कितने तक। देखिए एक्टिनाइड क्या है, हमारा ये पीरियोडिक टेबल है। इस पीरियोडिक टेबल में देखो हमारे पीरियोडिक टेबल है, इस पीरियोडिक टेबल में हम देखेंगे एक्टिनाइड कहाँ पर है। देखो ये हमारा नीचे दो टेबल है, ऊपर वाला जो है वो लांथानाइड कहते हैं, दो सेकंड वाला उसे एक्टिनाइड कहते हैं। ये कहाँ से शुरू हुआ है, 90 से देखो 103 तक, 103 तक। तो इसका ऑप्शन क्या है, 89 से यही हमारा होगा आंसर होगा। अगर लांथानाइड होता तो क्या होगा ना, 58 से शुरू होकर 71 तक। तो इधर देखो जो 90 89 यहीं पे, यहाँ से ये वाला इसको हम यहाँ से इस पीरियोडिक टेबल से निकाल कर उसके लिए कुछ सेपरेट प्लेस बनाया गया है। तो इसे क्या कहते हैं हम? हम कहते हैं एक्टिनाइड। याद रखो, ऊपर वाला जो होता है वो लांथानाइड, नीचे वाला एक्टिनाइड। लांथानाइड कहाँ से कहाँ तक? 57 से 71 तक, एक्टिनाइड 89 से 103 तक। ये थोड़ा याद रखो। देन नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, sodium metal is kept under. जो सोडियम का जो मेटल होता है वो किसके अंदर रखा जाता है? ये बात याद रखो, सोडियम का जो मेटल होता है वो हाईली रिएक्टिव होता है। वो देखो एक फिगर देखो, ये हमारा सोडियम है, ये पानी में इधर कुछ सिर्फ सोडियम है, अगर हम इसे पानी में डाल देते हैं तो पानी में भी आग लग जाए, आग लगता है। तो इसीलिए ये हमारा जो सोडियम होता है वो हाईली रिएक्टिव होता है। तो इसीलिए, इसीलिए हम इसको किरोसिन के अंदर रखते हैं, क्योंकि अगर वो एनवायरनमेंट में आ जाएगा तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर, रिएक्शन होगा और उसके, उसके बाद भी वहाँ पर आग लग जाएगा। तो इसीलिए हम इसको किरोसिन के अंदर रखते हैं। Then next question, next question क्या है? Which of the following are the ingredients of gun metal. देखिए गन मेटल का इंग्रेडिएंट मतलब किस किस मेटल को, एलिमेंट को मिलाकर हम गन मेटल बनाते हैं। तो हमको जो देखो इधर कॉपर, गन मेटल जो बनता है वो कॉपर, टिन और जिंक को मिलाकर होता है। कॉपर लगभग eighty percent, eighty eight percent होता है और then eight to ten percent होता है टिन है, देन जिंक मिलता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ऐसा नहीं है, लगता है यही होगा आंसर, ऑप्शन नंबर डी होगा। Thank you.